Three different bun hair style for Indian dress. अगर आप साड़ी और लहंगा पहनते हैं, कोई इजी से hairstyle ढूंढ रहे हैं तो इन तीनों में से एक hairstyle ज़रूर ट्राई कर सकते हैं बिकॉज़ बहुत ईजी है और बहुत ही जल्दी बन जाएगा। एक जूड़े को बनाने में आई थिंक दो से तीन मिनट से ज़्यादा नहीं लगने वाला है। अगर आपके बाल पतले हैं तो भी ये hairstyle बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो तीन में से कौन सा लुक आपको ज़्यादा पसंद आता है, कौन सी hairstyle ज़्यादा पसंद आती है, प्लीज़ बताइएगा। तो तो फ्रेंड मैं सबसे पहले फ़र्स्ट hairstyle बना रही हूँ। बालों को एक साइड पे कर लिया है और एक तरह से रबर बैंड लगा रही हूँ और ये जो रबर बैंड लिया है मैंने थोड़ा मोटा लिया है। अगर आपके बाल पतले हैं तो मोटा रबर बैंड लेंगे, जिससे कि hairstyle बड़ा भी बनेगा और लॉन्ग लास्टिंग और अच्छा सा लुक भी आता है। Now ponytail secure हो गई है। देन आपको इस तरह से चोटी गुथ लेनी है एंड तीन पार्ट में मैंने चोटी को डिवाइड किया है, यानी पोनीटेल को डिवाइड किया है और एक नॉर्मल ब्रेड बना लेनी है और लास्ट में एक रबर बैंड से सिक्योर कर देना है। इस तरह से जो है जूड़ा बनेगा, साइड में बनेगा और मैं यहाँ पर तीन अलग अलग जूड़े शेयर करने वाली हूँ, like side bun, high bun and low bun. तो अलग अलग है, जो भी जिसको जैसा पसंद है, किसी को साइड बन, किसी को लो बन पसंद है तो उनमें से कोई चूज़ कर सकते हैं। इसलिए मैं एक साथ ही ये तीनों को शेयर कर रही हूँ। नाउ उसके बाद मैंने चोटी को इस तरह से पुल किया है ताकि थोड़ा मैसी लुक क्रिएट हो जाए और थोड़े बाल मोटे भी लगे। उसके बाद सिंपली आपको बालों को रैप कर देना है, लपेट देना है बैंड के ऊपर, ताकि जूड़ा मोटा भी लगेगा, बड़ा भी लगेगा। तो पतले बालों के लिए बहुत ही अच्छी ट्रिक है। उसके बाद सिक्योर कर लिया है मैंने यहाँ पर यू पिन की हेल्प से। तो तीन से चार यू पिन मैंने यहाँ लिए हैं और अच्छे से सिक्योर कर लिया है। जब लगे कि आपका जूड़ा बिल्कुल अच्छे से सिक्योर है और hairstyle बिल्कुल तैयार है आपके, देखिए बस सिंपली है। और इसको डेकोरेट करने के लिए एक फ्लावर लगा लीजिए बस, और ज़्यादा डेकोरेशन की ज़रूरत नहीं है। और देख सकते हैं कंप्लीट लुक। ये है फर्स्ट hairstyle फ्रेंड, जो कि दो से मिनट से ज़्यादा नहीं लगेगा अगर आप बनाएंगे तो। मैं तो वीडियो में दिखा रही हूँ इसलिए थोड़ा टाइम लगता है। नाउ उसके बाद सेकेंड hairstyle, ये भी बहुत ज़्यादा इजी है एंड इसको अगर आपके छोटे बाल हैं तो भी बहुत आसानी से बना सकते हैं। तो सबसे पहले एक पोनीटेल बनानी है, लाइक रबर बैंड लगानी है, बट पूरे बालों को नहीं निकालना है। इस तरह से एक लूप छोड़ देना है। आप देख सकते हैं वीडियो में मैंने किस तरह से बालों को छोड़ा है। और बस फिर थोड़ा सा रबर बैंड को हल्का सा लूज़ करना है और अंदर की तरफ सारे बालों को हम लोग को रैप कर देना है, अंदर की तरफ डालना है सीधे सिंपली। तो ये hairstyle तो आई थिंक एक मिनट से दो मिनट के अंदर डेफिनेटली बन जाएगी। चोटी करना है और बालों को अंदर डालना है, तो दो स्टेप हैं बस इस hairstyle के। और फिर जब बाल पूरे अंदर से चले चले जाएं, फ्रंट से क्लीन कर लीजिए इस तरह से ऊपर की साइड से। और फिर आपको सिक्योर करने के लिए क्लेचर ले सकते हैं। मैं यहाँ पर ये मेरे पास टिक टैक पिन है, थोड़ी डेकोरेटिव, इसलिए मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ उसको और सिक्योर कर दिया है ताकि जो साइड के बाल हैं वो खुले ना और जूड़ा बन जाए। तो ये लो बन है, बहुत ही अच्छा लगता है साड़ी और लहंगे में और बहुत ही जल्दी बन जाता है। तो ये है सेकेंड hairstyle का कंप्लीट लुक लुक।
Now friend last hairstyle बना रही हूँ, ये भी बहुत ईजी है और दो से तीन मिनट में ये भी बहुत ही जल्दी बना सकते हैं। और सबसे पहले ये स्टेप रहेगा कि आपको एक पोनीटेल बनानी है, थोड़ी हाई, जितना हाई जूड़ा चाहिए उतनी हाई पोनीटेल बना लीजिए। तो पहला जूड़ा था वो साइड बन था, सेकेंड जूड़ा लो बन था, ये मैंने हाई बन रखा हुआ है। तो अलग अलग सारे ही जोड़ों का लुक रखा है मैंने। नाउ उसके बाद पोनीटेल सिक्योर है, ये लेनी है क्लिप जो इस तरह से बंद और खुल हो, खुल जाए। और मेरे पास थोड़ी डेकोरेटिव आप नॉर्मल भी ले सकते हैं क्योंकि दिखने वाली नहीं है ये पिन। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप ये है कि बालों को आगे की तरफ़ फ्लिप करना है। आप वीडियो में देख पा रहे होंगे मैंने बालों को पलटा है, उसके बाद क्लिप को सिक्योर कर दिया है। तीन से चार फिंगर का गैप रखना है क्लिप को सिक्योर करने के टाइम और उसके बाद बालों को फिर से बैक साइड में पलट लेना है। तो पलटने से पहले मैं इस तरह से बैक कॉम कर रही हूँ because मेरे बाल पतले हैं तो थोड़ा वॉल्यूम मिल जाएगा और हल्का सा वॉल्यूम मिलने के बाद मैं फिर से बालों को फ्लिप कर रही हूँ और फ्रंट से स्मूथ कर रही हूँ। अगर आपके बाल ठीक हैं तो ये स्टेप स्किप कर सकते हैं, सीधे फ्लिप कर लीजिए बालों को। फ्लिप करने के बाद बालों को स्मूथ करना है एंड जितना बड़ा जूड़ा चाहिए उतना गैप छोड़िए बालों को एंड एंड में इस तरह से जो आखिरी बाल बचते हैं उसमें रबर बैंड लगानी है और जो बचे हुए बाल हैं रबर बैंड के बाद उसको अंदर की तरफ़ इस तरह से फोल्ड कर देना है। और फिर जहाँ रबर बैंड लगी है, बाल अंदर गए हैं, वहाँ पर जूड़ा बन रहा है, आप देख सकते हैं। उसको इस तरह से पिन की हेल्प से सिक्योर करना है। तो अच्छे से सिक्योर करना है ताकि खुले ना और चारों तरफ़ अच्छे से पिन से कवर कर देना है, जो अंदर पिन लगाई है वो दिखे ना, बस। जूड़ा बन गया है, देख सकते हैं फ्रेंड, इसको आप अपने अकॉर्डिंग डेकोरेट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर इस तरह से एक फ्लावर है मेरे पास डेकोरेटिव, वो लगा रही हूँ और देख सकते हैं इसका कंप्लीट लुक। तो ये थे तीनों बन, तीनों का लुक अलग अलग है। फ्रंट से मैंने कुछ भी नहीं रखा है, इसलिए मैं मांग टीका लगा के आपको दिखा रही हूँ। अगर आप थोड़ा स्पेशल ओकेशन में जा रहे हैं, करवा चौथ या दिवाली में कर रहे हैं, तो इस तरह से मांग टीका भी फ्रंट में लगा सकते हैं सिंपली।